Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. सबसे पहले गाइज आप सब लोगों को हैप्पी न्यू ईयर 2023। उम्मीद करूंगा ये साल आपके आपके पूरे परिवार के लिए अच्छा रहे, फले फूले आप, और इसी के साथ साथ crypto इंडस्ट्री भी हमारी अच्छी चले। जो 2022 में हुआ है, जो सेटबैक हुआ है, वो एटलीस्ट हमें 2023 में देखने को ना मिले। आज के वीडियो में गाइस बात करने वाले हैं bitcoin के बारे में। क्या मेरे अकॉर्डिंग bitcoin का प्राइस 23 में हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है, क्या इंपॉर्टेंट ट्रेंड है cryptocurrency के लिए 2023 में, और उसी के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें जो आज तक cryptocurrency में कमी नहीं हुई bitcoin के प्राइस में, जो 2022 में हमें देखने को मिली। तो एक बार चलते हैं चार्ट पे सबसे पहले। तो करंटली गाइस जब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, bitcoin का प्राइस है 16,517 भी चल रहा है। तो कुछ चीज़ें जो पहली बार bitcoin की हिस्ट्री में हुई हैं। पहली चीज़, एक बार हम डेटा में चलते हैं। 2022 का साल अगर आप देखेंगे यहाँ पे, तो चारों के चारों क्वार्टर जो हैं हमारे रेड में रहे हैं। आज तक bitcoin की हिस्ट्री में अगर आप 13 से अब तक देखेंगे तो एटलीस्ट एक क्वार्टर जो होता है वो हमारा एटलीस्ट ग्रीन में चलता ही चलता है। पर 22 साल ऐसा आया जब हमें एक भी क्वार्टर यहाँ पे ग्रीन में जो है देखने को नहीं मिला। जनवरी के महीने के बारे में भी अगर हम लोग गाइस बात करें तो अगर आप पीछे हिस्ट्री उठाएंगे तो ज़्यादातर मौक़ों पे आपको जनवरी का महीना जो है वो रेड कलर में दिखाई दिया है। अगर आप बात करेंगे पंद्रह की, सोलह की, सत्रह की, अट्ठारह की, उन्नीस की, लगातार पाँच साल आपको जनवरी का महीना रेड में दिखा है। और अगर हम बाईस की बात करें यानी कि लास्ट ईयर, तब भी हमें कुछ इसी तरीके से चीज़ें मिली है। हाँ, फरवरी का महीना ज़रूर हमारे लिए एक पॉजिटिव रहा है, बाल खाली दो बार 2014 में और 2020 में ऐसा हुआ है अभी तक कि फरवरी के महीने में हमें थोड़ा डाउनफॉल दिखा है। अदरवाइज ज़्यादातर मौक़ों पर हमें फरवरी का महीना एटलीस्ट जो है ग्रीन के साथ यहाँ पे दिखाई दिया है। तो जनवरी का महीना अगर हिस्ट्री में देखें तो ग्रीन और रेड सॉरी, और अगर फरवरी का महीने के बारे में बात करें तो ग्रीन दिखेगा और जनवरी का महीना रेड दिखेगा, पास्ट हिस्ट्री के अकॉर्डिंग अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो। तो पहली चीज़ क्वार्टर में अगर आप देखें आज तक कभी हमें ग्रीन नहीं देखने को मिला पूरे का पूरा 2022। एक और चीज़ मैंने देखी यहाँ पे चार्ट में, अगर आप देखेंगे हिस्ट्री में कभी भी ईयरली, ये हम लोग ईयरली चार्ट में बीटीसी के कभी भी दो कैंडल एक साथ जो है हमारी रेड नहीं बनी है। तो एक और उम्मीद है कि इस साल एटलीस्ट हमें रेड जो है कैंडल बनती हुई यहाँ पे ना दिखाई दे, अगर पास्ट हिस्ट्री के बेस पे बात करते हैं हम लोग तो। इसके बाद गाइस प्राइस के बारे में अगर आप बात करें 2023 की, तो अभी के हिसाब से अगर मैं आपको बोलूँ, दो चीज़ें हैं जो मेजर इशू है। पहला एफ टी एक्स, एफ टी एक्स के अभी भी चीज़ें चल रही हैं, अगर आने वाले टाइम में और कुछ बड़ा इशू आया तो एक मार्केट डाउन होता हुआ दिख सकता है। दूसरा है इन्फ्लेशन। वो ये दोनों चीज़ें अगर सॉर्ट होती हुई हमें दिखे तो बीटीसी यहाँ से एक अच्छी रिकवरी कर सकता है। क्या रिकवरी कर सकता है उसको एक बार समझते हैं यहाँ पे। इसके लिए फिर से हम लोग चलते हैं इधर चार्ट में। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे हैविंग के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले पीछे की हिस्ट्री मैं छोड़ देता हूँ, 12 में हुई थी उसको मैं अब इग्नोर करता हूँ। यहाँ पे 16 से हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं। तो अगर आप देखेंगे 2016 के बाद हमें 17 में पंप देखने को मिला था। तो 16 से पहले भी अगर आप देखेंगे तो एक कैंडल हमें अराउंड 81% की देखने को मिली थी। सेम चीज रिपीट हुई थी 2020 में जब आगे हुई थी। उससे पहले 2019 में भी हमें एक कैंडल एटलीस्ट 159% की देखने को मिली थी। पीछे हिस्ट्री के बेस पे अगर हम लोग देखें और अगर मैं यहाँ पे चार्ट भी देखते हैं अगर हम लोग, तो मैं मेरे हिसाब से जो मैं प्राइस एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, दो चीजें हैं। अगर ग्लोबल लेवल पे चीजें सॉर्ट हो जाती हैं, दूसरा ये है कि अगर सॉर्ट नहीं भी होती तो मैं एटलीस्ट बीटीसी को इस रेंज पे देख रहा हूं अभी। मैं अगर आपको बीटीसी के करंट प्राइस से लेके चले और मैं ज़्यादा नहीं, यहाँ से अगर मोटा मोटा 100% का भी अगर बीटीसी के प्राइस में आप यहाँ पे देखता हूँ तो बीटीसी मुझे तकरीबन 52 53,000 या मोटा मोटा अगर मैं आपको बोलूँ 50 से पैंतीस, सॉरी तीस हजार से पैंतीस हजार के बीच में एटलीस्ट बीटीसी मुझे दिख रहा है 2023 में। अगेन ऐसा नहीं है कि <clears throat> जो मैं आपको बोल रहा हूं यहां से मैं कुछ नेगेटिव वे में बोल रहा हूं बीटीसी के लिए, मैं ये बोल रहा हूं कि बीटीसी ऑल टाइम हाई नहीं जाएगा। देखिए 23 में प्रॉब्लम है सारी की सारी, <clears throat> क्योंकि हिस्ट्री के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो बीटीसी का जो हमेशा ऑल टाइम हाई प्रीवियस बनता है वो जब भी हाविंग की साइकिल होती है उसके नेक्स्ट ईयर बनता है। उस ट्रेंड की अगर आप देखते हैं तो 24 में हाविंग होने वाली है, तो 25 में आपको एक बड़ा वाला मैसिव मूव जो होता है, जो पीछे अगर आप हिस्ट्री में देखेंगे आपको ये देखिए आपको 123%, 40%, 215%, या फिर अगर आप यहाँ देखेंगे 168%, 103%, इस तरीके के जो पंप देखने को मिलते हैं वो मुझे लगता है कि 24 के एंड में या फिर 25 के अराउंड हमें देखने को मिलेगा। उससे पहले मेरा ऐसा मानना है कि बीच में हो सकता है एक 30-40% का पंप, क्योंकि यहां से भी अगर ऊपर जाना है हमें तो एक दो क्वार्टर बीटीसी को एटलीस्ट अपने अच्छे यहां पे बनाने पड़ेंगे। तो इस साल बीटीसी से जो मेरी एक्सपेक्टेशन है वो तकरीबन 30 से 35 के बीच में जो है यहाँ पे चल रही है और यही इंडिकेटर जो है हमें यहाँ से भी दिखा रहा है।
दो चीजें हो गई। इसके अलावा तीसरी बात करते हैं कि इस साल क्या इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग जो ट्रेंड है वो दिख रहे हैं यहाँ पे। तो तीन चीजें मुझे दिख रही हैं। देखिए, मैं आपको यहाँ पे कोई कॉइन के बारे में नहीं बात करता हूँ, मैं आपको इंडस्ट्री ट्रेंड के बारे में बात करता हूँ। और इस चीज को अभी हम लोग आज जो प्रोग्रामिंग वाला चैनल है वहां पे भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सब प्रोग्रामिंग से भी इंटर रिलेटेड है। Crypto से इसलिए क्योंकि Crypto के कॉइन, और प्रोग्रामिंग से इसलिए रिलेटेड क्योंकि प्रोग्रामिंग से ही रिलेटेड ही चीजें उसी से बनेंगी। तो पहली चीज जो मुझे लगता है 2023 में एक अच्छा रोल प्ले कर सकती है, अगर मैं यहाँ पे कॉइन के बेस पे ही बात कर सकता हूँ, वो है I O, I O T, internet of thing. Second चीज मुझे लगता है जो बड़ा मैसिव पंप यहाँ पे 2023 में लेगी, that is web three. Web three के जो प्रोजेक्ट है, स्पेशली जो फंडामेंटल प्रोजेक्ट है, जो इशू को रिजॉल्व कर रहे हैं, वो मुझे लगता है 23 में हमें कहीं ना कहीं बढ़ते हुए देखेंगे। और एक तीसरी चीज, ये चीज मैं आपको बोल रहा हूं ग्लोबल, जब आप ग्लोबल लेवल पे लोगों से बात करते हैं, दैट इज मेटावर्स. कई जगह पे ये चीज है कि मेटावर्स का जो पोटेंशियल था, बबल था एक जो 2022 में खत्म हो चुका है, लेकिन मेरा मानना है नहीं, 2023 में भी अगर एक बड़ा डेवलपमेंट हमें मूव देखने को मिलेगा मेटावर्स का, तो जो मेटावर्स के कॉइन है वो फिर से 2021 में आप लोगों ने जिस तरीके से देखा होगा बूम हुए थे, उसी त-, इवन 22 में भी हुए थे, 21-22 में, उस तरीके से एक बार फिर से 23 के अंदर भी हमें आती हुई चीजें दिख सकती हैं। अगेन यहां पे हम लोग बात किसी पर्टिकुलर कॉइन की नहीं करते, यहां पे बात इंडस्ट्री की करते हैं। अब अगर आप वो इंडस्ट्री के जो मेन कॉइन है, जैसे कि, अ, आईओटी की बात करें, हम लोग वेब थ्री की बात करें, मेटावर्स की बात करें, उनके प्राइस पे मेरा मानना है कि 2023 में हमें एक अच्छा जो पंप है वो देखने को मिल सकता है। तो ये था गाइस ओवरऑल, मुझे लगा 2023 ईयर स्टार्ट हो रहा है तो कुछ एक इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ हम लोग उसका जो है स्टार्ट करें। इसके अलावा गाइस जो हमारा दूसरा चैनल था जो हमने रिसेंटली स्टार्ट किया था, करंट चैनल टर्मिनेट होने के बाद उसको मैंने रीनेम कर दिया है, that is now crypto insights. तो जो भी डेली की न्यूज़ अपडेट्स रहेंगी वो आपको सबसे पहले उस चैनल पे मिलेंगी। देन दिन में हम लोग किसी बड़े टॉपिक के ऊपर कोई, आ, इस तरीके का कंटेंट है जिसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस करना है, वो वाली चीज़ों को हम लोग ये चैनल पे डिस्कस करेंगे। आप लोगों का क्या ओपिनियन है, आप लोगों को क्या लगता है 2023 में बीटीसी का प्राइस जा सकता है, वो जरूर एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये लगा इस वीडियो पसंद आया आपको, इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और सारे रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का चैनल अगर ज्वाइन नहीं किया है जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सर्च करके ज्वाइन नहीं करेंगे अदरवाइज किसी स्कैमर के चैनल पे आप ऐड हो सकते हैं। Thank you friends.